दोस्कार दोस्तों मैं राहूल एक बाग फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल योर्स ओडिटर में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सर्टिफिक्सर इजामिलेशन के बारे में यानि की एनर्जी ओडिटर और एनर्जी मेनेजर का जो एक्जाम ब्यूरो ओफ एनर्जी पेसेंसी और नेशनल प्रोटक्टिविटी काउंसिल के दुबारा कंड़क्ट कराया जाता है उसके पेपर पैटर्न के बारे में, आप सबको पता ही होगा इसमें टोटल चार इनर्जी ओडिटर के लिए और एनर्जी मेनेजर के लिए 3 book है मैंने previous video में अच्छे से समझाया था लेकिन आज की इस video में हम बात करने वाले हैं exam के लिए कैसे prepare करना है उसके बारे में हम जानेंगे उसके paper pattern के बारे में बात करेंगे उनकी जो 4 जो book है उसमें किस type का question आता है कहां से कितने number का question आता है उसके बारे में हम जानेंगे इस video में तो आज हम बात करने वाले हैं National Certification Examination for Energy Manager and Energy Auditor का जो exam होता है उसके paper pattern के बारे में आज हम discuss करेंगे इसमें आपको already पता है जिन लोगों ने मेरा previous video देखा है उनको पता है Energy Manager का paper जो है qualify करने के लिए उनको first three book यानि की book one, book two, book three ये तीनों book clear करना होगा इसके अलावा जो लोगों ने auditor के लिए apply किया है auditor के form fill किया है उनको ये चारों book जो है paper one, paper two, paper three, paper four ये चारों paper clear करना परेगा Energy Auditor बनने के लिए तो आज हम बात करने वाले हैं paper one के बारे में यानि की general aspects of energy management and energy audit इसके बाद हम बात करेंगे paper two के बारे में तो आज हम बात करते हैं paper one के बारे में तो आज हम बात करने वाले हैं general aspects of energy management and energy audit paper one के बारे में यानि की book one में जो आप पढ़ाई करेंगे उससे कौन सा question आता है कितने section में आएगा, क्या passing marks खोगा, उसके बारें बात करेंगे तो सबसे पहले मैं बता दूँ आपको इसका जो duration होता है या paper तीन घंटे का होता है, यानि आपको तीन घंटे के अंदर आपको ये paper complete करना है ये जो है तीन section में आपको question दिया रहेगा इसमें और इसका जो marks है, full marks है, इसका date so number है, यानि कि 150 marks और इसमें आपको pass करने के लिए आपको 75 number लाना जोरी है, 75 number आपको लाना जोरी है, यह देखिए, यहाँ पे paper 1, paper 2, paper 3, paper 4 यानि paper 1 मतलब क्या हो गया, paper 1 मतलब book 1 से जो question आएगा, paper 1 के लिए आएगा, book 2 से जो question आएगा, paper 2 के लिए आएगा, book 3 से जो question आएगा, paper 3 के लिए आएगा इसकी अलावा मैं आपको बता दू, पेपर 4 में book 4 के अलावा book 1, 2, book 3 यानि कि आपको book 4 भी पढ़ना है, book 3 भी पढ़ना है, book 2 भी पढ़ना है, book 1 भी पढ़ना है पेपर 4 को clear करने के लिए, क्योंकि पेपर 4 में इन सारे किताबों से question पूछा जाता है और जो आपका paper 4 होता है, वह open book exam होता है, यानि कि paper 4 में आप अपना book लेके जा सकते हैं और बहुत सारे लोगों ने comment किया था कि इसमें calculator allow है कि नहीं है तो भीया, इसमें calculator allow है, मैं पहले ही बता चुका हूँ comment में, लेकिन आप जान लिजिए, जिन लोगों को doubt आगे रहेगा तो वो समझ जाए कि इसमें आपको calculator allow है, scientific calculator जो है, वो allow है तो इसी के साथ अब हम देखेंगे paper 1 का pattern क्या है देखिए, यहाँ पर एक में previous जो question है, उस पर हम आपको समझा रहे हैं कि इसमें कौन-कौन से section है और कितने number का आता है, तो यहाँ पर आप देख रहोंगे paper 1, code green इसमें जो है, paper जो है, इसका जो code है, ग्रीन का है, इसके लाग़ पर पिंक भी आता है यानि कि इसमें 2-3 तरह का question आता है, question same रहता है, सिर्फ इसका जो number है, 1, 2, 3, 4, यह सब change होगा आपको, है ना इसमें जो है, आपका जो मैंने बता चुका है पहले ही आपको, duration वगेरा, तो इसमें जो है, आप इसमें पर लिजज जिएगा, ठीक है इसमें जो है, इसका जो मतलब मैं बता दूँ, इस पेपर का section तीन section है, यहना तीन section में divide है, पहला जो section है, वो है objective type, यानि कि आप से objective type question पूछा जाएगा इसमें, आपको option दिया रहेगा, तो आपको option चूज करना है, आपको इसमें calculate भी करना होगा, तो आप scientific लेके जाए इसमें जो है, पचास नंबर का objective आगा, यानि कि एक नंबर का एक objective आपको मिला जाएगा यहाँ पे, पूरे पचास question होगे, पहले section में, objective type में, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको calculate करने के भी जोगत परेगी, इसमें आपको कुछ, उससे भी आ रहा है, इस इसमें काम की है, उनके लिए easy है, कि non contact flow measurement can be carried out by, जहाँ पे तीक लगा हुआ है, लेकिन यह ultrasonic flow meter है, इसके आपको बहुत सारे जो है, इस टाइप के question आपको मिलेंगे, तो यहाँ पे आपको 50 question objective दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आपको 50 objective यानि कि यहाँ आप 50 objective सही ब calculation भी है इसमें, ठीक है, objective भी है, अब हम बात करेंगे section 2 के बारे में, यानि कि short descriptive question, इसमें जो है total 8 question होंगे, एक question जो है वो 5 number का होगा, ठीक है, यानि कि section जो 2 है, वो 40 number का question रहेगा, इसमें आपको short, यानि कि short में जो बताना है, ज्यादा इसको आपको खीचना नहीं है, समय का भी कमई होगा, वहाँ पे, आप यहाँ देख सकते हैं pattern, यहाँ पे, तो यहाँ पे solution दिया हुआ है, लेकिन आप, यहाँ पे सिर्फ pattern को समझी है, और preparation कीजिए, यहाँ पे आपको objective के लावा जो है, second section में आपको दिया हुआ है, यहाँ पे आपको short descriptive question, उसमें आपको, समय देना है, इसमें आप देख सकते हैं, इसमें, पांस नंबर का question है, पांस नंबर का question है, यहाँ पे जो पांस नंबर का question है, इसको divide कर दिया section wise, section wise, A, B, C, तो यहाँ पे आपको दो दो नंबर, दो दो नंबर, एक एक नंबर ऐसे करके, step wise नंबर आपको यहाँ पे मिलेगा, इसी के साथ, अब मैं ज़्यादा time आपका नहीं लोगा, मैं चलता हूँ section 3 के तरफ, section 3 में long descriptive questions हैं, जो की 10 नंबर के होंगे, यहाँ पे आपको 6 question दिया जाएगा, जो की 10 नंबर के होंगे, इसमें अगर आप, जैसे की question देख लिजिए, यहाँ पर पूरा इसको पढ़िएगा, तो इस question से एक छोटा सा question इन्होंने create किया है, तो अगर आप इसको solve कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर 3 नंबर दिया जाएगा, ठीक है, यहाँ भी आपको step mark के दिखाई दे रहा होगा, यह देख सकते है यहाँ पर, यहाँ पर 7 नंबर का यह आ गया, यहाँ पर फिर आपको 4 नंबर का, 2 नंबर का, 2 नंबर का, 4 नंबर का, 4 फिर 5, 5 नंबर, 15 नंबर, 2 नंबर, इस type से section 3 में आपको 6 question है, जो कि 10 नंबर का है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर, इस type mark भी आपको मिल रहा है, तो यहाँ पर आप, आज समझ गए, paper 1 के बारे में, paper 1 के बारे में, अब आपको clear हो चुका है, next वीडियो में हम बात करेंगे, book 2 यानि की paper 2 का जो question pattern है, वो कैसा है, और जिन लोगों को topic जानना है, कि book 1 में कौनकों से topic आते हैं, मैं नीचे description में, अपने पुराने वीडियो का link डाल दूँगा, वहाँ से आप जान सकते हैं कि आपको कौन से cover करना है topic, तो दोस्तों इसी के साथ, आज सेसन है, आज वीडियो है, मैं उसको यहीं पर समाप्त करता हूँ, फिर मिलूँगा next video में, आपका जो doubt है, आपका जो, जो भी आपका question रहेगा, उसके regarding video आपको फिर मिलेगी, तब तक के लिए मुझे इजार चाहिए, लेकिन जानने के पहले मैं बोलना चाहूँगा, जिन लोगों को video अच्छा लगा हो, video को like करे, share करे, और subscribe करे, फिर मिलूँगा next video में,